How many mega coulombs of positive charge are present in two mole of neutral hydrogen gas? तो पूछ रहा है कि पॉजिटिव चार्ज कितना होगा दो मोल हाइड्रोजन गैस के। न्यूट्रल हाइड्रोजन गैस का मतलब इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों बराबर हैं, ठीक है। तो दो मोल है हाइड्रोजन गैस, हाइड्रोजन एटम ऐसा होता है और हाइड्रोजन गैस का मॉलिक्यूल इस तरह से होता है, ठीक है। तो इसमें मोल की बात कर रही है, एक दो मोल की बात हो रहा है। तो एक मोल हमें एवोगाड्रोज नंबर पता है क्या होता है कि six point zero two three into ten to the power twenty three particles बोलें या एटम बोल सकते हैं पर मोल। इसका मतलब एक मोल में six point zero two three into ten to the power twenty three atoms है, ठीक है। अच्छा एक चीज़ बताइए, हमें जानना है पॉजिटिव चार्ज, ठीक। तो पॉजिटिव चार्ज हमें जानना है, चार्ज जानने के लिए पहले हमें जानना पड़ेगा कितना प्रोटॉन है, उससे हम प्रोटॉन का एक प्रोटॉन का चार्ज निकाल लेंगे। तो कितना प्रोटॉन जानना है, कितना प्रोटॉन जानने से पहले हम ये जानेंगे, फिर कितना प्रोटॉन जानने के लिए हम ये जानेंगे कि कितना एटम है, मतलब एक एटम में कितना प्रोटॉन हो जाएगा। फिर फिर कितना एटम है, कितना एटम जानने के लिए हम यह जानेंगे कि कितना मोल है। तो हमें पता है एक मोल में इतना एटम है, तो दो मोल दिया हुआ है, तो दो मोल में कितना एटम होगा, एटम निकल जाएगा इससे, और फिर हम आराम से एटम से प्रोटॉन, प्रोटॉन से चार्ज निकाल लेंगे। एटम का संबंध मास से भी होता है, कितना मास है हाइड्रोजन गैस का, एटॉमिक मास। और यहाँ हम एटॉमिक मास नहीं लेंगे क्योंकि हमें मोल पर काम करना है, मोल और एटम पे, एटम से हमें चार्ज प्रोटॉन पता चलेगा, प्रोटॉन से चार्ज पता चलेगा, इसलिए हम सिर्फ मोल और मोल और एटम का संबंध लिए हैं। तो देखिए एक मोल में इतना है, तो दो मोल में दो से गुना हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री एटम्स, इतना एटम्स हो जाएगा दो मोल में, ठीक है। अच्छा यहाँ से अब देखिए बहुत इजी क्वेश्चन ये है, ये एटम्स है, गुना एक एटम्स यहाँ पे लिख सकते थे, गुना एक है ना, तो एक एटम में कितना प्रोटॉन है, तो इस एच टू मॉलिक्यूल्स में कितना प्रोटॉन होगा, एच, एच जब रहता है एटम हमारा, उसमें एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक। ये एच टू है तो इसमें दो प्रोटॉन और दो इलेक्ट्रॉन होगा, तो एक इसके एटम्स बोलें या मॉलिक्यूल्स पर मोल भी बोल सकते हैं या पार्टिकल्स पर मोल भी बोल सकते हैं। यहाँ एच टू मॉलिक्यूल्स है तो हम मॉलिक्यूल्स ही बोलें ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इतना मॉलिक्यूल्स पर मोल।
तो यहाँ टू गुना six point zero two three into ten to the power twenty three, ये इतना मॉलिक्यूल्स इतना होता है एवोगाड्रो नंबर, इतना पार्टिकल्स पर मोल होता है ना। तो हम, मेरे पास पार्टिकल्स क्या है, एच टू का, ठीक है। तो यहाँ हम एटम ना बोल के पार्टिकल्स बोल सकते हैं या एच टू बोल सकते हैं, इतना एच टू पर मोल होगा। तो एक, एक एच टू में, ठीक है, पार्टिकल्स बोल सकते हैं या मॉलिक्यूल भी बोल सकते हैं हम इसे। तो हम यहाँ बोल सकते हैं कि इतना पार्टिकल्स या मॉलिक्यूल्स एक मोल में होगा, ठीक है। अब हमें देखिए एक मोल्स को मॉलिक्यूल्स में कितना प्रोटॉन है, दो प्रोटॉन, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा टू गुना six point zero two three into ten to the power twenty three Guna to. यहाँ प्रोटॉन, एक प्रोटॉन में कितना चार्ज होता है, एक प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन में one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो इसे हम अब सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। इस प्रकार हम इसे पूरा कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आंसर लगभग अड़तीस point five four seven two into ten to the power four coulomb. हमें चाहिए मेगा कूलम, ठीक है। तो हमें पता है एक मेगा कूलम में ten to the power six coulomb होता है। यहाँ इतना कूलम है, इसे कैसे बनाएं, तो टू मोल्स में लिखेंगे यहाँ पे अड़तीस point five four seven two से सिक्स बनाते हैं तो इसमें two ten to the power four है, इसमें टू ऐड करना पड़ेगा, गुना करना पड़ेगा टेन टू पावर टू को, तभी हमारा ten to power six coulomb होगा, और ten to power six coulomb होगा तो यहाँ one mole coulomb, one mega coulomb रख सकते हैं। तो ऊपर टेन टू पावर टू से करेंगे तो नीचे भी टेन टू पावर टू से करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से हमारा यहाँ पे अड़तीस point five four seven two into ten to the power six coulomb और यहाँ पे टेन टू the power two. अब हम इसे टेन टू पावर टू इसमें डिवाइड करेंगे तो zero point three eight five four seven two into ten to power six के जगह हम मेगा, मेगा कूलम लिख सकते हैं। तो ये हमारा दो मोल्स में ना इतना टू मोल्स में, two moles of H two gas में ना चार्ज होगा।